Ashtanga hrudyam में हमारा सिक्स्थ चैप्टर है Annasvarupa vijnaniya adhyaya. ठीक है, पहले हमने द्रव द्रव्य vijnaniya पढ़ा था, लिक्विड्स जो थे उनके बारे में। अब Annasvarupa vijnaniya adhyaya, इसमें हमारा देखिए पांच नंबर श्लोक, फाइव नंबर श्लोक को दो पार्ट में स्प्लिट किया हुआ है। तो पहली जो लाइन है उसमें क्या बोला, शूक जेसु वरस तत्र रक्त रक्तस तृष्णा त्रिदोषः, मतलब जो चावल हैं रक्त, इनमें शालियों में रक्तशाली को सबसे श्रेष्ठ, शूक धान्य में सबसे श्रेष्ठ किसको, रक्तशाली को बोला। क्यों? तृष्णा त्रिदोषः, वो तृष्णा नाशक है और त्रिदोष नाशक है। फिर फाइव नंबर श्लोक की सेकंड लाइन में बोला महासस्त अनु कल, कलमस्त च अपि अनु तत्परे, मीन्स रक्तशाली से कम क्या होगा, महानशाली, फिर फिर कल्म और फिर दूसरे शाली जो है वो श्रेष्ठ आते हैं। तो सबसे श्रेष्ठ रक्तशाली है वो आपको याद रखना है। नेक्स्ट सिक्स नंबर श्लोक में देखिए यवक, यवक लिखा है ना, उसको हाईलाइट करना। पहले आपकी जो चावल है उसमें यवक बोला, शूक धान्य में यवक, फिर हायन, फिर पांसु वाष्प, निषेध आदि ये द्रव्य लिखे हैं। और सिक्स नंबर श्लोक के नीचे एक लाइन है, सृष्ट मूत्र पुरुषाश्च पूर्वम पूर्वम च निंदिता, आपने हाईलाइट किया। ये क्या होता है, मल और मूत्र की प्रवृत्ति को क्या करने वाले, करने वाले होते हैं। और पूर्व पूर्व निंदित है, मतलब पहले वाले से, जैसे नैषध है उससे ज्यादा निंदित होता है पांशुवास, उससे ज्यादा हायन, हायन से ज्यादा यवक, तो सबसे ज्यादा निंदनीय यवक को बोला। तो निंदनीय वर्ड आपने हाईलाइट किया और यवक को हाईलाइट किया। ठीक है, यवक सबसे ज्यादा निंदित निंदित है। नेक्स्ट है सेवन नंबर श्लोक। सेवन नंबर श्लोक की सेकंड लाइन, इससे नीचे देखना एक लाइन लिखी है, षष्टिको व्रीहिषु श्रेष्ठो, हाईलाइट किया। जो षष्टिक है हमारा वो दो प्रकार का होता है, ठीक है, गौर और असित। तो इनमें असित साठी से जो गौर है, मतलब जो एक असित होगा कृष्ण वर्ण का, एक गौर होगा, तो गौर वाले को ज्यादा श्रेष्ठ बोला। तो षष्टिको व्रीहिषु श्रेष्ठ गोरश्च। नेक्स्ट आता है हमारा यहाँ पे बारह नंबर श्लोक में देखिए आप, ट्वेल्व नंबर श्लोक सेकंड लाइन में भग्न संधान कृत तत्र प्रियंगु बृहणी गुरु। प्रियंगु जो होता है उसके लिए क्या बोला, भग्न संधान कृत, जो टूटी हुई अस्थियां हैं उनको जोड़ने का, यानी भग्न फ्रैक्चर किसी को है तो उसमें आप प्रियंगु दे सकते हो, ऐसा बृहण होता है, गुरु है। नेक्स्ट है फिफ्टीन नंबर श्लोक में देखिए गोधूम यानी गेहूं के गुणों के बारे में बोला, वृष्य है, शीत है, गुरु स्निग्ध जीवनो वात पित्त हा संधानकारी होता है ये भी, तो ये भी संधान करने का काम करता है गेहूं भी और प्रियंगु को भी बोला।
नेक्स्ट है अठारह नंबर श्लोक, एटीन नंबर श्लोक में देखिए, वरो अत्र मुद्गो अल्प चल, मतलब वर है जो दालें हैं, शिम्बी धान्य जो होते हैं हमारे, उनमें सबसे श्रेष्ठ किसको, मुद्ग को बोला। और कलायस्तु अति वातल है, जो कलाय है यानी मटर है वो क्या होते हैं, अति वातल है, बहुत वात को करने वाला, ठीक है। राजमाशो अनिल करो, जो राजमाश होता है वो भी वात कारक है। रुक्षो बहु शकृत गुरु, और रुक्ष है और मल को ज्यादा करने वाला होता है, गुरु होता है। तो वरो अत्र मुद्गो, मुद्ग को सबसे श्रेष्ठ बोला, ये हाईलाइट किया आपने। और कलायस्तु अति वातल हाईलाइट किया, कलाय क्या होता है, वातल है। नेक्स्ट उसके बाद आता है इसमें ट्वेंटी वन नंबर पेज पे देखिए, सॉरी ट्वेंटी वन नंबर श्लोक में माश के लिए क्या बोला, माश स्निग्धो, स्निग्ध है, बल श्लेष्म मल पित्त कर सर, बल को बढ़ाने वाला है, कफ को बढ़ाने वाला, मल को बढ़ाने वाला और पित्त कर, पित्त को करने वाला है, सर है। नेक्स्ट लाइन में गुरु उष्ण अनिल हा, गुरु है उष्ण है तो वात का तो शमन करेगा ही ना, उसके गुणों के अपोजिट है। स्वादु शुक्र वृद्धि विरेक कृत हाईलाइट किया आपने। ये क्या है, शुक्र की वृद्धि करने वाला है और विरेक, विरेक का मतलब उसको इजेकुलेट कराने वाला, उसकी प्रवृत्ति भी कराता है, वृद्धि भी, अमाउंट को भी बढ़ा रहा है, इजेकुलेशन को भी, तो माश के लिए ऐसा बोला। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री नंबर श्लोक में, ट्वेंटी थ्री उष्ण त्वचो हिम स्पर्शे केश्यो, ये तिल के लिए बोला गया है। स्पर्श क्या है इसका, उष्ण है, सॉरी उष्ण होता है लेकिन हिम स्पर्शो, वही प्रयोग से अगर आप देखोगे स्पर्श में तो आपको शीतल लगेगा, लेकिन उसका वीर्य उष्ण होता है तिल का। केश्यो बालों के लिए अच्छे होते हैं तिल। नेक्स्ट आता है हमारा ट्वेंटी फोर नंबर श्लोक के नीचे देखिए एक लाइन लिखी है ट्वेंटी फोर में, माशो अत्र सर्वेषु अवरो यवक शूकजेषु च, हाईलाइट किया आपने। शिम्बी धान्य जो भी हैं, जिनमें दालों की अगर हम बात करें तो दालों में सबसे निकृष्ट माश को बताया और शूक धान्य में सबसे निकृष्ट यवक को बताया, इसको हाईलाइट किया आपने। वैसे हम चरक संहिता में पढ़ चुके हैं ये डिटेल में। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स नंबर श्लोक में देखना आप, कृतान्न जो वर्ग है उसके लिए बताया गया, तो इसमें मंड पेया विलेपी नाम ओदनस्य च लाघवम यथा पूर्वम हाईलाइट किया आपने। ये यथा पूर्वम क्या होते हैं, लघु बताए गए हैं। तो मंड क्या होती है, सबसे लघु मीन्स, ठीक है। तो आपने एक सीरीज लिखी है, मंड, पेया, विलेपी और ओदन। मंड, पेया, विलेपी और ओदन।
आपने ओदन की तरफ जो है वो एक लाइन लिखनी है, मतलब इन चारों के नीचे एक लाइन अंडरलाइन कर लीजिए और मंड की तरफ लिखिए लघुतम और ओदन की तरफ लिखिए गुरुतम। मीन्स इनमें सबसे ज्यादा गुरु अगर आपसे पूछा जाए, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे यथापूर्व उनको लघु बताया तो आपसे लघुता के बारे में ही पूछेंगे। ये सीरीज आपको पता हो ना, मंड से ज्यादा पेया गुरु होती है, पेया से ज्यादा विलेपी, विलेपी से ज्यादा ओदन। तो सबसे ज्यादा गुरु क्या है? ओदन को बोला। मंड जो होती है वो सबसे ज्यादा लघुतम है। ये सीरीज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट उसके बाद आता है इसमें 55 नंबर श्लोक। 55 नंबर श्लोक में देखिए, ये जो आ, मांस है, मांस आठ प्रकार का होता है। यहाँ पे ये पेज नंबर 73 है जो, उस पे बताया गया, ये हम पढ़ चुके हैं वैसे भी चरक संहिता में, मांस की योनि आठ बोलते हैं वो। तो 55 नंबर श्लोक में देखिए क्या बोला, तत्र बद्ध मला हाईलाइट किया, मल को बांधने वाला, शीता लघुओ जांगला हिता आपने हाईलाइट किया। तो जांगल मांस को क्या बोला, बद्ध मला, बद्ध मला आपने हाईलाइट किया। जांगल मांस को शीतल होता है, लघु है, पित्त उत्तरे वात मध्य सन्निपाते कफानुगे, पित्त प्रधान वात मध्य और हीन कफ वाले सन्निपात में प्रशस्त होता है जांगल। ठीक है, नेक्स्ट है 59 नंबर श्लोक। 59 नंबर श्लोक के नीचे लाइन जो लिखी हुई है, यानी 60 की है वो लाइन, गुरु स लवण काण कपोत सर्व दोषकृत आपने हाईलाइट किया। काण कपोत का जो मांस है उसको क्या बोला गया, सर्व दोषकृत, तीनों दोषों को बढ़ाने वाला होता है काण कपोत। फिर है 63 नंबर श्लोक। 63 नंबर श्लोक की सेकंड लाइन में आपने हाईलाइट किया, शरीर धातु सामान्याद अनभिसंधि बृहणम। ये क्या बोला है हमारा अजा जो मांस होता है या बकरे का मांस, उसके लिए बोला गया है। हम चरक संहिता में भी पढ़ते हैं ये कि शरीर की जो धातुएं हैं हमारी उनके सामान्य होता है, तो अनभिसंधि है, अभिसंधि नहीं है, लेकिन बृहण करने का काम जरूर करता है। तो शरीर धातु सामान्याद कौन सा मांस है, अजा मांस, अनभिसंधि है लेकिन बृहण करता है। नेक्स्ट गौ मांस के गुण में देखिए 65 नंबर श्लोक, 65 नंबर श्लोक में शुष्क काश श्रम अत्यग्नि हाईलाइट किया आपने, अत्यग्नि विषम ज्वर पीनसाम, अत्यग्नि विषम ज्वर पीनसाम, ये गौ मांस के लिए ऐसा बोला गया है।
नेक्स्ट यहाँ पे माहिष मास के लिए देखिए क्या बोला, उष्णो गरियान महिषम स्वप्न दाढ़ बृहत्व कृतम। स्वप्न यानी नींद को लाने वाला है, दृढ़ता लाने वाला है और बृहण करता है। किसका? भैंस का मांस, महिष मांस के लिए बोला। उसके बाद है हमारा सेवेंटी नाइन नंबर श्लोक। सेवेंटी नाइन नंबर श्लोक की पहली लाइन में जहाँ पे पटोल के गुणों के बारे में बोला तो hrudyam पटोलम हाईलाइट किया। पटोल को क्या बोलते हैं? हर, मतलब क्या गुण है उसके? हृदय होता है, कृमिनु स्वादु पाकम यानी कृमिनाशक है, विपाक इसका मधुर होता है, तो हृदय है पटोल। नेक्स्ट है वार्ताक के गुण देखिए आप 81 नंबर श्लोक में, तो वार्ताकम कटु तिक्तोष्ण मधुर है, कफ वात जित सक्षारम अग्निजनम और हृदय हाईलाइट किया। हृदय होता है तो बैंगन यानी वार्ताक है और पटोल दोनों के लिए बोला है ये हृदय है। फिर है हमारा 86 नंबर श्लोक में जीवंती के गुण लिखे हैं यहाँ पे। जीवंती जो शाक है उसके लिए हाईलाइट करना, चक्षुष्या सर्व दोष अग्नि जीवंती मधुरा हिमा, हाईलाइट किया आपने। चक्षुष्य है, सर्व दोषों का नाश करने वाला है जीवंती शाक। आप लिखिए आचार्य चरक के अकॉर्डिंग, आचार्य चरक श्रेष्ठ शाक जीवंती। आचार्य चरक ने श्रेष्ठ शाक किसका बोला है? जीवंती शाक। और निकृष्ट बोला है सरसप शाक को। निकृष्ट है सरसप शाक, श्रेष्ठ जीवंती शाक। नेक्स्ट है 88 नंबर श्लोक, वल्ली फलानाम प्रवरय कुष्मांडम हाईलाइट किया आपने। वल्ली फल जो होते हैं लताओं पर जो लगेंगे फल, उनमें कुष्मांड को श्रेष्ठ बोला। वात पित्त जीती, ये वात और पित्त को नाश करने वाला। नेक्स्ट लाइन में हाईलाइट करना, बस्ती शुद्धि करम वृक्षम, ये क्या होता है? बस्ती को शुद्ध करने वाला है, वृक्ष है। और फिर त्रपुषम तू अतिमूत्रलम हाईलाइट किया, त्रपुष को अतिमूत्रल, डायरेटिक का काम करता है त्रपुष, हाईलाइट किया आपने। ये हम चरक में भी पढ़ चुके हैं। त्रपुष क्या है? अतिमूत्रल है। कुष्मांड हमारा बस्ती शुद्धि कर होता है और वल्ली फलों में सबसे श्रेष्ठ है, वात और पित्त को नाश करने वाला। नेक्स्ट है 90 नंबर श्लोक। 90 नंबर श्लोक में देखिए तरबूज के गुण ऐसे करके लिखा ना, तो शीर्ण वृंतम तु सक्षारम पित्तलम कफ वात जित, कफ और वात को जीतने वाला, पित्त को बढ़ाने वाला, और रोचनम दीपनम hrudyam, इसको भी हृदय बोला है। शीर्णवंत, जो पककर शीर्णवंत मतलब जब वो पक जाएंगे तो अल-, अपने आप ही अलग हो जा, अलग हो जाते हैं अपने वृंत से, तो वो हैं हमारे शीर्णवृंत। तो उसमें तरबूज, ऐरवारुक आदि आते हैं। तो इनको क्या बोला है, हृदय है ये, पित्त को करने वाले, वात और कफ को जीतने वाले, ऐसा। नेक्स्ट है शतावरी के लिए बोला, अ, यहाँ पे 99 नंबर श्लोक की फर्स्ट लाइन है, 99 नंबर श्लोक की फर्स्ट लाइन, शतावरी अंकुरस तीक्ष्णा, अ, सॉरी तिक्ता वृक्ष त्रिदोषापहा हाईलाइट किया आपने। शतावरी के जो अंकुर हैं वो क्या हैं, तिक्त रस वाले हैं, वृक्ष हैं और तीन दो, तीनों दोषों के नाशक हैं। फिर है 101 नंबर श्लोक में देखिए लिखा है 101, सरसप शाक के बारे में गुरु उष्ण सार्षपम बद्ध विण मूत्रम सर्व दोष कृतम हाईलाइट किया, तीनों दोषों को करने वाला होता है सरसप शाक, सरसप शाक। फिर है हमारा 110 नंबर श्लोक 110, यहाँ पे लहसुन के गुण यहाँ पे बताए गए हैं। तो 110 नंबर श्लोक के पहले दो वर्ड हाईलाइट करना, hrudyam और केश्यो। हृदय है मतलब हृदय है और केश बालों के लिए अच्छा होता है। गुरु वृक्ष स्निग्धो रोचन दीपनम भग्न संधानकृत आपने हाईलाइट किया, भग्न संधानकृत है लहसुन भी, तो भग्न संधानकृत जो है वो हमारा प्रियंगु के लिए भी आया था, संधान कर ऐसा वर्ड गोधूम यानी गेहूं के लिए आया था, और भग्न संधानकृत अभी फिर से लहसुन के लिए आया है। नेक्स्ट 111 नंबर श्लोक में देखना, लास्ट वर्ड है रसायनम हाईलाइट किया, तो लहसुन को रसायन बोला है, भग्न संधानकृत बोला, हृदय और केश्यो बोला है। फिर है हमारा 113 नंबर श्लोक 113 में यहाँ पे क्या बोले हैं, दीपनम सूर्णो रुच्य, सूर्ण जो है उसके लिए बोला दीपन है, रुच्य है, कफघ्नो विशद लघु, विशेषाद अर्शसाम पथ्य हाईलाइट किया आपने, विशेषतः अर्श में बहुत पथ्य होता है सूर्ण, सूर्ण आपने हाईलाइट किया, अर्श में पथ्य। आप लिखना भाव प्रकाश, आचार्य जो भाव प्रकाश हैं उन्होंने क्या बोला, कंदों में श्रेष्ठ। आचार्य भाव प्रकाश ने सूरण को कंदों में श्रेष्ठ बोला है। आचार्य चरक के अकॉर्डिंग कंदों में श्रेष्ठ है श्रृंगवेर, और कंदों में निकृष्ट कौन है आचार्य चरक के अकॉर्डिंग आलूक को बताया उन्होंने। तो भाव प्रकाश के अकॉर्डिंग बस हमने लिखवाया है कि कंदों में श्रेष्ठ सूरण को वो बोलते हैं।
वन वन फोर, एक सौ चौदह नंबर श्लोक में देखिए क्या बोला, पत्रे फिर पुष्-, पुष्पे आएगा यहाँ पे, पत्रे पुष्पे फले नाले कंदे च गुरुता क्रमात्। ये क्रम से गुरु होते हैं, मतलब पत्र से ज्यादा गुरु पुष्प है, फिर फल, फिर नाल और फिर कंद, ठीक है। नेक्स्ट है शाकों में वर और अवर का बताया गया, वरा शाकेशु जीवंती सार्शम तु अवरम परम। ये आचार्य चरक ने भी सेम बोला है, जो शाक है उनमें सबसे श्रेष्ठ जीवंती का शाक है और सबसे अवर निकृष्ट सरसप शाक को बोला। नेक्स्ट हमारा स्टार्ट होता है यहाँ पे फल वर्ग के बारे में। 115 नंबर श्लोक में हाईलाइट करना, द्राक्षा फलो उत्तमा वृष्या। द्राक्षा को क्या बोला है, फलो उत्तमा, सभी फलों में श्रेष्ठ है द्राक्षा। आचार्य चरक भी और आचार्य vagbhat हैं जो वो फलों में सबसे उत्तम द्राक्षा को बोलते हैं। सुश्रुत के अकॉर्डिंग अगर आपसे पूछा जाए तो वो आमलकी को श्रेष्ठ बोलते हैं, ठीक है, आमलकी। हालांकि वो दाड़िम को भी अच्छा बताते हैं, तो आमलकी, लेकिन सिंगल ऑप्शन हो तो आमलकी आपको टिक करना है। सुश्रुत के अकॉर्डिंग आमलकी श्रेष्ठ है, vagbhat और चरक के अकॉर्डिंग द्राक्षा श्रेष्ठ है फलों में। नेक्स्ट उसके बाद है, आप आइए वन थ्री फाइव, एक सौ पैंतीस नंबर श्लोक, एक सौ पैंतीस नंबर श्लोक, उसकी फर्स्ट लाइन ऊपर लिखी हुई है, स्वादु अम्लम शीतम उष्णम च द्विविधा पालवतम गुरु। पालेवत लिखा है ना, पालेवत मीन्स अमरूद जो होता है ना उसको बोला है। तो स्वादु है, अम्ल है, शीत होता है, उष्ण होता है, तो दोनों तरीके का होता है, शीत और उष्ण दोनों। और रुच्य अति अग्नि शमनम आपने हाईलाइट किया, रुचि करने वाला है और अत्यग्नि का नाश करता है। तो हमने चरक संहिता में भी पढ़ा था, पारावत करके आया था वहां पे, ठीक है। तो पारावत जो है फल की बात की गई है, पारावत उसमें क्या है, अमरूद को बोला था, तो वो भी अत्यग्नि नाशक बोला था चरक ने भी, और यहाँ पे vagbhat ने भी बोला है रुच्य अति अग्नि शमनम। नेक्स्ट है यहाँ पे 140 नंबर श्लोक के ऊपर देखिए एक श्लोक की एक लाइन लिखी है, फला नाम अवरम तत्र लकुचम सर्व दोष कृतम, आपने हाईलाइट किया। फलों में सबसे अवर जो होता है, सबसे हीन फल होता है लकुच का, यानी बड़हल जिसको हम बोलते हैं, क्योंकि वो तीनों दोषों को करने वाला। तो, तो फल वर्ग जो है उसमें सबसे श्रेष्ठ है द्राक्षा और सबसे अवर बोला है लकुच को, ऐसा ही चरक भी बोलते हैं। नेक्स्ट है वन फोर फोर, एक सौ चौवालीस नंबर श्लोक, वन फोर फोर में सैंधव लवण के लिए हाईलाइट करना क्या लिखा है, सैंधवम तत्र सुस्वादु वृष्यम हृदयम त्रिदोषनुत। तीनों दोषों को नाश करने वाला है, हृदय है, वृष्य है, लघु अनुष्णम दृश्यम हाईलाइट किया आपने, दृश्य है, आंखों के लिए अच्छा होता है सैंधव लवण।
फिर उसके बाद सोवर्चल नमक के लिए 145 में 145 नंबर श्लोक में लघु सोवर्चलम हृदय आपने हाईलाइट किया, हृदय बोला है सोवर्चल को भी। सुगंधी उद्गार शोधनम, सुगंधी है और उद्गार की शुद्धि करने वाला होता है सोवर्चल। सोवर्चल और सैंधव दोनों ही हृदय हैं। इनमें सैंधव को वृष्य और त्रिदोषनुत बोला, आंखों के लिए अच्छा बताया। नेक्स्ट आता है हमारा हिंगू के गुण देखिए 152, 152 में हींग के गुण में वात कफ अनाहा शूलघ्नम, वात कफ और अनाहा और शूल का नाश करता है। पित्त कोपनम, पित्त को प्रकोपित कर रहा है। कटु पाक रसम, रस और विपाक इसका क्या कटु है, रुचि करने वाला, अग्नि दीपन है, पाचन होता है और लघु होता है। नेक्स्ट इसके बाद हरितकी के गुणों में देखना, कषाय मधुरा पाके, ठीक है, रस में कषाय है, मधुर विपाक है, रुक्ष है, वी लवणा लघु, वी लवण मीन्स लवण रहित है। हम पढ़ते हैं हरितकी के जो रस होते हैं, पांचों रस हैं उसमें लवण को छोड़ के। दीपनीय पाचनी मेध्य, मेध्य वयस स्थपनीम परम आपने हाईलाइट किया, वय स्थापन में जो है वो श्रेष्ठ बोली है। उष्ण वीर्या, हरितकी के गुणों को में क्या हुआ है, उष्ण वीर्य। जो हरितकी है और आम्लकी, हम चरक संहिता में जब पढ़ते हैं चिकित्सा स्थान में पहला चैप्टर रसायन, तो वहां पे पढ़ते हैं हम कि जो हरितकी है उसके गुण पढ़े, फिर आम्लकी के लिए क्या बोला था कि सेम ऐसे ही गुण होते हैं जो हरितकी में, बट डिफरेंसेस जो हरितकी है वो उष्ण वीर्य होती है, आम्लक हमारा शीत वीर्य होता है। आंवले में भी अम्ल रस प्रधान है, वैसे आंवले में हरितकी है जो उसमें कषाय रस मेन है, विपाक दोनों का मधुर ही होगा, बस क्या डिफरेंस है, हरितकी उष्ण वीर्य है, आम्लकी शीत वीर्य होता है। नेक्स्ट उसके बाद है हमारा one five eight, one five eight number श्लोक में देखिए, यहाँ पे बहेड़े के लिए क्या बोला, कटु पाके हिमम, विपाक में कटु है, हिम मतलब शीत वीर्य है, केश्य है, और अक्षम ईशत तदगुणम, अक्ष यानी जो अक्ष मतलब बहेड़े को बोलते हैं ना, अक्षफल, तो वो क्या है, हरितकी और जो आम्लकी है उनसे थोड़ा गुणों में कम है, ठीक है, लेकिन वैसी गुणों वाला होता है। तो हरितकी, विभितकी और आम्लकी ये क्या हो गए हमारे त्रिफला, इसको बोलते हैं, आपको पता है। 160 नंबर श्लोक में देखिए आप, हरितकी, विभितकी, आम्लकी को हम त्रिफला बोलते हैं, ये आपको पता है। 160 नंबर श्लोक में अब त्रिजात और चतुर्जात क्या होता है उसको बोला, स केसरम चतुर्जातम, अगर केसर मिला दें तो चतुर्जात बन जाएगा। किसमें, त्वक पत्र एलम त्रिजातकम आपने हाईलाइट किया। त्रिजात किसको बोलते हैं, त्वक, एला और तेज पत्र।
त्वक, एला और पत्र। त्वक का त्वच मतलब जो दालचीनी है, पत्र मतलब तेज पत्र है और इलायची, इन तीनों को आप बोलते हो त्रिजात। जब इस त्रिजात में आप नागकेशर मिला देते हो तो वो क्या बन जाता है, चतुर्जात बन जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है, आप देखना one six three, one six three number श्लोक में शुंठी के ना, नागर के गुणों के बारे में बोला, नागरम दीपनम वृश्यम ग्राही hrudyam हाईलाइट किया। ये भी हृदय है, विबंधनुत है, रुचि लघु स्वादु पाकम स्निग्ध उष्ण होती है अदरक हमारी। फिर उसके बाद आपको पता है पंचकोल किसको आप बोलते हैं, पंचकोल लिखना आप, या वन सिक्स सिक्स नंबर श्लोक में देख लीजिए, वन सिक्स सिक्स इसकी हिंदी में देखना, मरीच को छोड़कर, मरीच नहीं है बाकी पिपली, पिपली मूल, चव्य, चित्रक और शुंठी, इनको आप पंचकोल बोलते हो, ठीक है। अगर मरीच इसमें मिला दो तब षडूष्ण बन जाते हैं वो, ठीक है। तो पांचों ये पिपली, पिपली मूल, चव्य, चित्रक, शुंठी प्लस मरीच, वो षडूष्ण है। पंचकोल आपको इन्हीं को बोलते हैं। फिर है वन सिक्स सेवन पे, वन सिक्स सेवन यहाँ पे बृहत पंचमूल के लिए बोला, बिल्व काश्मर्य, बिल्व काश्मर्य कर्तारी पाटला टिंटुक महतम जयेत कषाय तिक्त उष्णम पंचमूल कफ अनिलो आपने हाईलाइट किया। जो बृहत पंचमूल है वो कफ और अनिल को नाश करने वाला, वात और कफ नाशक होता है, ठीक है, वात और कफ नाशक बृहत पंचमूल को बोला। नेक्स्ट है लघु पंचमूल वन सिक्सटी एट में, लघु पंचमूल में हर्षवम बृहति अंशुमति द्वय गोक्षुर के स्मृतः और स्वादुपाकम रसम न अति शीत, ये ज्यादा उष्ण या शीत नहीं है, सर्व दोष जित। जो vagbhat हैं वो क्या बोलते हैं लघु पंचमूल को, सभी दोषों को जीतने वाले, यानी वात पित्त कफ इन तीनों को शमन कर रहा है। बृहत पंचमूल vagbhat के अकॉर्डिंग वात कफ शामक है। आप लिखना सुश्रुत अनुसार, सुश्रुत अनुसार जो बृहत पंचमूल है वो वात कफ शामक है। सेम वो भी vagbhat के जैसा ही बोलते हैं कि बृहत पंचमूल वात कफ शामक, लेकिन सुश्रुत ने लघु पंचमूल को क्या बोला, वात पित्त शामक। सुश्रुत ने लघु पंचमूल को वात पित्त शामक बोला और vagbhat के अकॉर्डिंग हमने पढ़ा सर्व दोष जीत, तीनों दोषों को जीतने वाला है। फिर दशमूल जो है, आचार्य सुश्रुत ने दशमूल को सर्व दोष जित बोला, सभी दोषों को जीतने वाला। 169 नंबर श्लोक में यहाँ पे क्या बोला है, मध्यम या तृतीय पंचमूल आया हमारा।
बला पुनर्नवा एरंड शूपपर्णी द्वयम। शूपपर्णी द्वय मतलब मुद्गपर्णी और माशपर्णी, ये पूरे को हाईलाइट किया, आपको ये याद होने चाहिए। लघु पंचमूल कौन सा है, बृहद पंचमूल कौन सा, या फिर ये हम क्या, ये मध्यम पंचमूल किसको बोलते हैं, तो ये बला पुनर्नवा एरंड और शूपपर्णी द्वय इनको बोला है। नेक्स्ट लाइन में देखना, मध्यमम कफ वातग्नम, मध्यम जो पंचमूल है वो वात और कफ नाशक होता है। न अति पित्त करम, पित्त को बढ़ाने वाला, ज्यादा पित्त को बढ़ाने वाला नहीं होता, मीन्स थोड़ा होगा। फिर है जीवनीय पंचमूल बोला 170 में, अभीरु वीरा जीवंती जीवक ऋषभक हाईलाइट किया आपने, अभीरु वीरा जीवंती जीवक ऋषभगे स्मृतः। और जीवनाख्यम तु चक्षुष्य वृष्य पित्त अनिलापहम, वात और पित्त नाशक होते हैं जीवनीय जो पंचमूल है हमारा, हाईलाइट किया। नेक्स्ट है तृण पंचमूल को हाईलाइट करना। तृण पंचमूल में क्या आएगा, हिंदी में हाईलाइट कर लो चाहे, दर्भ काश ईख शर और शाली। आप पेज के टॉप पर लिखिए, हम तीन पॉइंट लिखेंगे तृण पंचमूल के बारे में, तो हेडिंग is तृण पंचमूल। तृण पंचमूल आपने हेडिंग लिखी। फिर तीन आचार्य के अकॉर्डिंग सुश्रुत, भैषज्य रत्नावली और vagbhat, ठीक है। तो सुश्रुत के नीचे आप लिखेंगे भैषज्य रत्नावली, फिर लास्ट में vagbhat आपने लिखा। तो सुश्रुत में लिखिए तृण पंचमूल, उन्होंने क्या बोले, कुश काश नल दर्भ कांडिक्षु। लिखिए कुश कास नल दर्भ और कांडिक्षु। फिर भैषज्य रत्नावली के अकॉर्डिंग लिखना कुश कास, कुश कास शर दर्भ कांडिक्षु, शर सर लिखा आपने, कुश काश शर दर्भ कांडिक्षु, ये भैषज्य रत्नावली के अकॉर्डिंग। और vagbhat के अकॉर्डिंग लिखना शाली, शाली कास, शाली काश शर दर्भ कांडिक्षु, शाली कास शर दर्भ कांडिक्षु। देखिए दर्भ कांडिक्षु और कास तीनों ने बोले हैं, ठीक है। फिर vagbhat ने क्या चेंज किया, जो तृण पंचमूल में सुश्रुत और भैषज्य रत्नावली ने कुश बोला उसकी जगह इन्होंने शाली बोल दिया, और सुश्रुत ने फिर नल बोला है, भैषज्य रत्नावली ने सर बोला और vagbhat ने शर बोला है। ये जो है वो डिफरेंस आपको पता होना चाहिए विभिन्न आचार्यों के अकॉर्डिंग। ये आपने हाईलाइट किया है, इसमें ये जो लिखे है ना, तो इसमें नल को हाईलाइट कर देना, सर को हाईलाइट करना, भैषज्य रत्नावली और vagbhat दोनों में ही शर को हाईलाइट किया और vagbhat में शाली को भी हाईलाइट किया। इससे आपको डिफरेंशिएशन होगा कि क्या चीज आपको अलग से पढ़नी है।
तो ये जो हमारे वर्ग होते हैं ना इस तरीके से कि त्रिजात क्या है, चतुर्जात क्या होगा, बृहत पंचमूल क्या, मध्यम पंचमूल क्या, त्रिफला क्या, त्रिकटु, इस तरीके से। या तो इनमें से इनके कंटेंट के बारे में आपसे पूछा जाएगा, पंचकोल में क्या चीज़ है, षडूष्ण में क्या होगा, मतलब पंचकोल प्लस मरीच ऐड होगा, पंचकोल में कुछ और ऐड करके ऐसे ऑप्शन। या फिर इनमें ये जो पंचमूल वाले होते हैं इनमें तो ये भी पूछा जाता है कि वात कफ शामक कौन सा है, वात पित्त शामक कौन सा, पित्त वात शामक कौन सा, इस तरीके से। तो इनका जो दोष शामक प्रभाव है, यानी कौन से दोष पर कौन सा पंचमूल एक्ट करेगा वो, और उनमें क्या-क्या ड्रग्स होंगी आपको अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा सिक्स नंबर चैप्टर है जो वो कंप्लीट होता है।